Hi friends, welcome back to Priya's DIY channel और मैं हूं प्रिया। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ में एक ऐसी ancient remedy share karungi jiske baare mein shayad hi apne kabhi suna hoga. Ye remedy apke unwanted hairs ko hamesha hamesha k liye remove karega, kyunki ise unwanted hairs par lagane par ye un baalo ko jadon mein se kamzor karke wahan se hair growth hona band kar deta hai. Well, ye remedy ko first time use karne par hi ye apke baalo ki thickness ko kam kar dega aur iske 3 se 4 use mein hi ye jis body part pe lagaya hai wahan se baalo ka grow hona naturally stop kar dega. वैसे ये एक russian ancient remedy है, यानी कि russia के लोग इस remedy को अपने facial hair या फिर किसी भी body part के unwanted hairs को remove करने के लिए use करते आए हैं। और इस remedy से मैंने भी अपने upper lips के hairs को grow होना बंद किया है। वैसे इस remedy को बच्चों से लेकर बड़ों तक कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि इसका किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो चलिए इस remedy को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर दें, जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ के अपडेट्स आपको मिलते रहें और आप एक भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए अब इस remedy को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको चाहिए कुछ ड्राई नट शेल्स, यानी कि अखरोट के छिलके। ये सभी के यहाँ बहुत ही आसानी से मिल जाता है और यही इस remedy की सबसे बड़ी खासियत है। अब मेरे पास यहाँ पर एक पापड़ और रोटी रोस्टर यानी कि जाली है, तो मैं उसका यूज़ करूँगी। इस पे हमें कुछ इस तरह से थोड़े-थोड़े नट शेल्स रख के इसे जला लेना है। इसे हमें तब तक जलाना है जब तक ये पूरी तरह से जल के एक कोयला बन के राख में तब्दील ना हो जाए। वैसे अगर आपके पास ऐसी कोई जाली नहीं है तो आप चिमटे की मदद से भी इन अखरोट के छिलके को एक एक करके डायरेक्ट फ्लेम पे जला सकते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि ये कुछ इस तरह से सब तरफ से जल गया है। अब हम गैस को बंद करके इसे कुछ देर ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है और अब एक खलबत्ते या फिर पेस्टल की मदद से हमें इसका बारीक पाउडर बना लेना है। देखिए ये कुछ इस तरह से इसका बारीक पाउडर फॉर्म तैयार हो गया है। अब इसे हम किसी कंटेनर में शिफ्ट कर लेंगे, जिससे इसे स्टोर करने में भी हमें आसानी हो। अब जब भी आपको इसे अपने unwanted hairs पे यूज़ करना हो तब आप इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी लेके इसमें थोड़ा पानी ऐड कर लें, जिससे इसका एक थिक मिक्सचर तैयार हो सके। इसे आपको करीब 12 घंटों के लिए ऐसे ही इस पेस्ट को रहने देना है और 12 घंटों बाद ही एक स्मूथ पेस्ट बन के रेडी होगा, तभी आपको इसे यूज़ करना है। करीब 12 घंटों बाद ये कुछ इस तरह का पेस्ट बन गया है। अब जहाँ भी आपको आपके unwanted hairs को रिमूव करना है वो बॉडी पार्ट को आप पहले अच्छे से क्लीन कर लें, जिससे मेकअप या डर्ट निकल जाए। वैसे अगर आप इसे अपने फेस पे अप्लाई करने वाले हैं तो प्लीज़ ध्यान रहे कि आप अपनी आईब्रोज को अवॉइड करें। इतनी क्वांटिटी में बनाया हुआ मिक्सचर आप अपने पूरे फेस पर भी लगा सकते हैं। इसे हमें 30 मिनट तक लगा रहने देना है और 30 मिनट बाद इसे गुनगुने पानी की मदद से वॉश कर लेना है। इसके बेस्ट रिजल्ट्स के लिए आपको इसे दिन में 3 बार लगाना है और 3 दिन के अंदर ही आपके unwanted hairs पे आपको इसका फर्स्ट रिजल्ट नजर आएगा और फिर उस जगह पे आपके unwanted hairs grow होना बंद हो जाएंगे।
सो, ये था मेरा आज का unwanted hairs को रिमूव करने का एक इजी एंड इफेक्टिव तरीका। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है देन प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करने के बाद वहाँ पर एक नोटिफिकेशन बेल आइकन आ जाता है, उसे भी ऑन कर दे और साथ ही मुझे मेरी सोशल मीडियाज़ पे फॉलो करें जिसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दी है। और अगर आपका कोई रिक्वेस्टेड वीडियो है तो उसके बारे में भी मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताएं, मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। सो फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही। See you in my next video. Till then bye, take care.